नमस्कार, मैं हूं vaibhava nath sharma और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel Astro Vastu Remedies। दोस्तों, आप दर्शकों ने बार-बार जानना चाहा रुद्राक्ष के क्या उपयोग हो सकते हैं, रुद्राक्ष का महत्व हम सनातनियों के जीवन में क्या होता है, उससे संबंधित कुछ उपाय बताइए। तो आज मैं आपको रुद्राक्ष से संबंधित कुछ 21 उपाय भी बताऊंगा और रुद्राक्ष से जुड़ी हुई कुछ आवश्यक जानकारी भी दूंगा। रुद्राक्ष में जब आप देखेंगे उसके दाने को तो एक कोने से लेकर के नीचे कोने तक धारियां खींची होती हैं। इन्हीं धारियों को इनका मुख कहा जाता है। इन्हीं धारियों के आधार पर एक मुखी से लेकर के 27 मुखी रुद्राक्ष तक की गणना होती है, निर्धारण होता है, जिसका अलग-अलग महत्व और उपयोगिता हमारे शास्त्रों में बताई गई है। जिस रुद्राक्ष में स्वयं छिद्र होता है, चाहे वह किसी भी मुख का हो, अपने गुण धर्म के आधार पर श्रेष्ठ माना जाता है। रुद्राक्ष धारण करने से कभी किसी भी प्रकार की कोई हानि नहीं होती। अतः हमारे धर्म एवं हमारी आस्था में रुद्राक्ष का स्थान रत्नों से भी ऊपर बताया गया है। रुद्राक्ष को हमेशा सोमवार के दिन प्रातःकाल शिव मंदिर में बैठ करके गंगा जल या कच्चे दूध में धो करके सिद्ध करके प्रतिष्ठित करके लाल धागे में अथवा सोने या चांदी के तार में पिरो करके ही धारण करना चाहिए। ऐसा मत हमारे शास्त्रों में प्राप्त होता है। गौरी शंकर रुद्राक्ष। गौरी शंकर रुद्राक्ष प्राकृतिक रूप से जुड़ा हुआ होता है। शिव और शक्ति का यह स्वरूप माना जाता है। इस रुद्राक्ष को सर्वसिद्धिदायक एवं मोक्ष प्रदान करने वाला माना गया है। गौरी शंकर रुद्राक्ष दाम्पत्य जीवन में सुख शांति लाने वाला रुद्राक्ष माना जाता है। दूसरा बहुत ही महत्वपूर्ण रुद्राक्ष है गणेश रुद्राक्ष। इस रुद्राक्ष को भगवान गणेश का साक्षात स्वरूप माना जाता है। इसे धारण करने से रिद्धि सिद्धि की प्राप्ति जातक को होती है और यह रुद्राक्ष विद्या प्रदान करने वाला, ज्ञान प्रदान करने वाला, स्वास्थ्य और धन देने वाला रुद्राक्ष माना गया है। विद्यार्थियों को यह गणेश रुद्राक्ष धारण करना बहुत लाभदायी सिद्ध होता है। गौरी पाठ रुद्राक्ष, यह रुद्राक्ष त्रिदेवों का स्वरूप है। इस रुद्राक्ष द्वारा ब्रह्मा, विष्णु और महेश की कृपा जातक को प्राप्त होती है। अब हम लोग बात करेंगे कि 21 तरह के विशेष रुद्राक्ष क्या हैं और उनका क्या प्रयोग आप कर सकते हैं। एक मुखी रुद्राक्ष को साक्षात भगवान शिव का स्वरूप मानते हैं। इस एक मुखी रुद्राक्ष द्वारा सुख, शांति और मोक्ष की प्राप्ति होती है तथा भगवान आदित्य का आशीर्वाद धारण करने वाले व्यक्ति को होता है। और ऐसा कहते हैं कि जो व्यक्ति ओरिजिनल असली प्राण प्रतिष्ठित अगर एक मुखी रुद्राक्ष धारण करता है तो वह स्वयं शिव के समान हो जाता है। दो मुखी रुद्राक्ष या द्विमुखी रुद्राक्ष शिव और शक्ति का स्वरूप माने जाते हैं। इसमें अर्धनारीश्वर का स्वरूप समाहित होता है तथा चंद्रमा सी शीतलता इसको धारण करने वाले व्यक्ति को प्राप्त होती है। तीन मुखी रुद्राक्ष को अग्निदेव तथा त्रिदेवों का स्वरूप माना जाता है। तीन मुखी रुद्राक्ष को धारण करने से ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है तथा पापों का शमन होता है।
चार मुखी रुद्राक्ष स्वयं में ब्रह्मा का स्वरूप माने गए हैं। इसे धारण करने से नर हत्या जैसे जघन्य पाप भी समाप्त हो जाते हैं, उससे भी जातक को मुक्ति मिलती है। चतुर्मुख रुद्राक्ष धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष का प्रदाता माना गया है। पंचमुखी रुद्राक्ष, पांच मुख रुद्राक्ष कालाग्नि रुद्र का स्वरूप माना गया है हमारे शास्त्रों में। ये पंच ब्रह्मा एवं पंच तत्वों का प्रतीक भी होता है। पंचमुखी रुद्राक्ष को धारण करने से अभक्ष, भक्षण एवं स्त्री गमन जैसे पापों से भी जातक को मुक्ति मिल जाती है तथा हर प्रकार के सुख की प्राप्ति व्यक्ति को होती है। छह मुखी रुद्राक्ष को साक्षात कार्तिकेय का स्वरूप माना गया है हमारे शास्त्रों में। इसे शत्रुंजय रुद्राक्ष भी कहते हैं। यह ब्रह्म हत्या जैसे पापों से मुक्ति तथा संतान को देने वाला रुद्राक्ष माना जाता है। सातमुखी रुद्राक्ष या सप्तमुखी रुद्राक्ष दरिद्रता को दूर करने वाला होता है होता है। इस सप्तमुखी रुद्राक्ष को धारण करने से महालक्ष्मी की कृपा जातक को प्राप्त होती है। आठ मुखी रुद्राक्ष को भगवान गणेश का स्वरूप माना जाता है। अष्टमुखी रुद्राक्ष राहु के अशुभ प्रभावों से मुक्ति दिलाता है तथा पापों का क्षय करके मोक्ष का प्रदाता यह रुद्राक्ष होता है। नौमुखी रुद्राक्ष को भैरव भगवान का स्वरूप माना जाता है। इसे कई बार भुजा में धारण करने से गर्भहत्या जैसे पाप से भी मुक्ति मिल जाती है। नौमुखी रुद्राक्ष को यम का स्वरूप भी कहते हैं। यह केतु के अशुभ प्रभावों को दूर करने के लिए भी धारण किया जाता है। दसमुखी रुद्राक्ष को भगवान विष्णु का स्वरूप कहा जाता है। दसमुखी रुद्राक्ष शांति और सौंदर्य प्रदान करने वाला कहा गया है। इसे धारण करने से समस्त भय जातक को अगर कुछ भी है तो उससे मुक्ति मिल जाती है। भय का नाश करने वाला यह दसमुखी रुद्राक्ष होता है। एकादश मुखी रुद्राक्ष साक्षात भगवान शिव का स्वरूप है। एकादशी मुखी रुद्राक्ष को भगवान हनुमान जी का प्रतीक भी माना गया है। इसे धारण करने से ज्ञान और भक्ति की प्राप्ति जातक को होती है। द्वादश मुख वाला रुद्राक्ष बारह आदित्यों का आशीर्वाद प्रदान करता है। इसे बारह मुखी रुद्राक्ष, इस बारह मुखी रुद्राक्ष को धारण करने से अश्वमेध यज्ञ करने के समान फल जातक को प्राप्त होता है। तेरह मुखी रुद्राक्ष को इंद्रदेव का प्रतीक माना जाता है। इसे धारण करने पर व्यक्ति को समस्त सुखों की प्राप्ति होती है। चौदह मुखी रुद्राक्ष भगवान हनुमान का स्वरूप है। इसे सिर पर धारण करने से व्यक्ति को परमपद की प्राप्ति होती है। पंद्रह मुखी रुद्राक्ष पशुपतिनाथ का स्वरूप माना गया। यह संपूर्ण पापों को नष्ट करने वाला माना जाता है। सोलह मुखी रुद्राक्ष स्वयं भगवान विष्णु तथा शिव का प्रतीक माना गया। यह रोगों से मुक्ति और भय को समाप्त करने वाला कहा गया है। सत्रह मुखी रुद्राक्ष भगवान श्री राम और माता सीता का स्वरूप माना जाता है। यह रुद्राक्ष विश्वकर्मा जी का प्रतीक भी है। इसे धारण करने से व्यक्ति को भूमि का सुख और कुंडलिनी शक्ति को जागृत करने का मार्ग प्राप्त होता है। अठारह मुखी रुद्राक्ष को भगवान भैरव और माता पृथ्वी का स्वरूप माना गया। इसे धारण करने से अकाल मृत्यु का जो भय जातक को होता है उससे आपको मुक्ति मिल जाती है। ऐसा कोई भी संकट, कोई भी भय फिर आपको परेशान नहीं करता।
उन्नीस मुखी रुद्राक्ष नारायण भगवान का स्वरूप माना गया है, यह सुख और समृद्धिदायक होता है। बीस मुखी रुद्राक्ष को जनार्दन स्वरूप माना गया है। इस बीस मुखी रुद्राक्ष को धारण करने से व्यक्ति को भूत प्रेत आदि का भय फिर नहीं रह जाता। इक्कीस मुखी रुद्राक्ष स्वयं रुद्र का स्वरूप है, इसमें सभी देवी देवताओं का वास है, सबकी ही शक्तियां इसमें समावित समाहित हैं। इसे धारण करने से व्यक्ति ब्रह्म हत्या जैसे पापों से भी मुक्त हो जाता है। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि रुद्राक्ष से जुड़ी हुई आवश्यक जानकारी प्राप्त करके आपको बहुत ज्ञानवर्धन हुआ होगा। आप सभी से बार-बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो इनको लाइक और शेयर जरूर करें और जो भी शास्त्रीय जानकारियां आपको मेरे चैनल से प्राप्त होती हैं वो आपको निश्चित ही पसंद आती होंगी। आप सभी से बार-बार आग्रह है कि जब भी आप मेरे वीडियोस देखते हैं तो लाइक और शेयर करना न भूलें और मुझे आज्ञा दें। देखते रहिए मेरा YouTube channel Astro Vastu Remedies. नमो नारायण।